तो चलिए आगे बढ़ते हैं सी बीच एक और बड़ी ख़बर आ गई है यूपी पुलिस सिपाई भरती परिक्षा का दूसरा चलन आज है आज और कल होंगी सिपाई भरती की परिक्षा बदालें कि 19 लाग 20,000 से जादा भिहारती स्में शामिल होंगी कड़ी सुरक्षा के बीच आज और कल एक्जामस हो रहे हैं 24 गंटे ही स्टोंग रूम की निग्रानी रखी जा रही है कड़ी सुरक्षा का पहरा यहां पर देखने को मिल रहा है देर रात से यह भिहारतियों के पहुच्टे का सिलसला शुरू हो चुका है ट्रेन बस के माध्यम से लगातर अब भिहारती परिक्षा के इंदरों तक पहुच रहे है 19 लाग 20 जार से जारा भिहारती आज और कल परिक्षा में शामिल होंगे तो दूसरे चरण की शुरूबात हो रही है पुलिस ने सुरक्षा चाच्चाबंद कर दिये तो बतादें कि 19 लाग से जारा भिहारती इन परिक्षा में शामिल होंगे कड़ी शुरक्षा की निगरानी है और पूरी चेकिंग करने के बाद ही परिक्षा के इंदर एंट्री मिल पाएगी तो हर लियाज से पुलिस तमाम बंदोबस्तियां पर कर रही है इलाके में भीड बार कहीं भी नहीं होने दी जा रही है जहाँ पर लोगों का हुजूम है वहाँ पर लोगों को 30 तरबितर किया जा रहा है 24 गंटे इस टोंग रूम की निगरानी हो रही है और परिक्षा केंदरों के आसपास बिलकुल भी पुलिस भीड नहीं जमा होने दे रही है ट्रेफिक विवस्ता की अगर बात कर लेते हैं तो वो भी ट्रेफिक पुलिस की तरफ से सुचारू की गई है कहीं जान किसीती ना बने क्योंकि परिक्षा आरती लगतार परिक्षा केंदरों पर पहुँचेंगे सुबह और जान किसीती ना हो, कोई लेट ना हो उसको लेकर बी ट्रेफिक पुलिस की तरफ से तैयारी पूरी है आज और कल सिपाई भरती परिक्षा हो नहीं है जिसको लेकर तैयारी पूरी हो चुकी है अब भ्यारती फिलाल परिक्षा के दिरों पर पहुँच चुके अपसे कुछी देर में परिक्षा की शुरुवात भी हो जाएगी 24 गंटे ही स्ट्रोंग रूम की निगरानी भी आपर कीव जा रही है सबसे पहले हम आपको जांकरी दे रहे हैं आज और कल सिपाईबरती परिक्षा हो रही है UP E.P.E. सिपाईबरती परिक्षा का दूसरे चलंग की शुरुवात हो रही है tut wichtig रही है हर एक चीज़ पर पोलिस प्रिक्षार्शं नजर बनाया हुआ है जिस तरीके से अब तस्वीरे भी देख रहे हैं चेकिंग करने के बाद उसके अंदर ही अंदर एंट्री मिल रही है तीन तस्वीरे मैं आपको दिखा रहे है उन्नाव जहासी और अलीगर की तस्वीरे हैं उन्नाओ से आप देखिए परिक्षा किंदों पर निगरानी है राहbers तरीके से लगतार देखने को मिल रहा है कि जो परिक्षारती है अब लगतार किंदों पर पहुँच रहे हैं उनके आने का स्लसिलाय शुरू हो चुका है किस तरीके के आप कारिक्रम और देखने को बेलेंगे, रूप लेका किस तरीके से प्रशाशन बना रहा है? पन्जी करतों अपने फविष्की इभार्व लिकेंगे, दिलाल जो परिछा केंदर है, वहाँ परिचा कर चुके हैं, तो परिचा केंदर हैं जो इंट्री कर चुके हैं, और होंको इंट्री के पहले उंको मेटल इटिक्तर की चेकिंग से गुजरना पड़ा, इसके लाबा, के लाइब हांद कालावा बांध है, वहां बहुँ ठागा ड़ा है, और वैस चिसे टी फी जो पुण्डाव पुलिच्ट लाइने हाइटेक रेंट्रोल रूम बनाए गए वहाँ पर पलपल की गजिदी स्टेनरों के बासे तो वहाँ एक्सपर्ट देख रहे हैं जिसके बाद कोई वहाँ पर गजिदी उनको संपर्कर वहाँ पर पुरच्छा का जयदा लेते हैं और लेते हैं और अमित हमारी साथ हमारी समरता नोयडा से जुड़ चुके हैं सबसे पहले हैं मानशू जिस तरीके से लगतार आप चाकचोबन विबस्ता हैं आप देखने को मिल रहे हैं पर इक्षारती पहुच चुके हैं, क्या ताज़ अब्रेट आपके पास है अभी? तीन तारीकों एक्जाम था, इसके बाद आज तीस तारीक है, आज एक्जाम है, तो ऐसे में गाज़ेबाद भी 20 सेंटर बनाए गए हैं, और 20 सेंटर पर 8500 जो अभ्यारती हैं, उनकी परिक्षा होनी है, और उसको लेकर CCTV कैमरे जहां पर वो कमरों में बैटे हैं, उनकी मानि परिक्षा होनी हैं, तो इस बार पूरा जोड दिया जा रहा है कि नकल वही परिक्षा ये संपन हो, 60,000 जो यूपी पुलिस कॉंस्टेबल की भरतियां हैं, ये सही तरीके से हो, और जो नोजवान हैं, जो चाहते हैं, यूपी पुलिस कॉंस्टेबल में हिस्सा लेना, वो हिस्सा ले सकें, और अच्छी तरह से जो चल रही है भरतियां, ये कंप्लीट हो पाएं, तो ऐसे में इंतजाम पूरे हैं, पहली पाली की जो अंदर एंट्री है, वो हो चुकी है, दूसरी पाली तीन बे से चुरू होती है, पांथ बे तक रहती है, तो अंदर बच्चे ज नीचे अपनी दूसरी पाली का इंतजार कर रहे हैं, हाला कि रोडवेज के लिए भी पहले से ही दिशानी देश जारी कर दिये गए थे, जो दूर दरासे जिनके सेंटर यहां पर पड़े हुए है, गाज़बाग में, उनके लिए रोडवे सेवा पूरी तरा से फिरी कर द बिल्कु देखे, अठारा सेंटर नोडा और गेटर नोडा के अंदर बनाए जाए हैं, परिक्सा को लेकर और स्वक्सा की अगर बात की जाए, तो पूरे इंजामा चाग चोबंत किये गए हैं, जो इंट सीपी लेवल के अधिकारी हर एक परिक्सा सेंटर पर जाकर इस बा देने के लिए अंदर दाखिल हो चुके इस ताड़े नोबजे तक का समय होता है, उसके बाद किसी की भी एंट्री यहां पर नहीं है, और गेट को पूरी तरीके से बंद कर दिया गया, अंदर भी तमाम दो पुलिस कर्मी हैं, उनको तैनात किया गया, इसके लावा अगर सेंटर के बाहर की प्रस्विर में आपको दिखा हूँ, अब देखेंगे, एसीपी लेबल के अधिकारियों को हर एक परिक्सा सेंटर पर लगाया गया, खुद एसीपी यहां पर खड़े हुए, उसके लावा नोबजा पुलिस कमिशनर की बात की जाए, तो कलक्टेट में कंट्रोल रूम बनाया गया, उस कंट्रोल रूम की मोनिटिंग, खुद जिलादी कारी और कमिशनर के दुआरा की जा रही है, वो लगातार वहाँ पर जाकर इस बात को सुनिस्थित कर रहा है, जितने भी सेंटर हैं, जहां पर सीची टीवी केमरे लगे में, उन सीची दिन का एकजाम जो था वो हो चुका है आज चोथा एकजाम है इसके बाद एक एकजाम और होगा जिस तरीके से उत्तरप्रदेश सरकार ने नया कानून बनाया था कि अगर परिक्सा के अंदर कोई गड़बड़ी फैलाता है तो उम्रकेत तकी सजा देने का प्रावधान अब परिक्सारती हैं वो कम पोँचे इस सेंटर पर भी पैतालिस परसेंट के असफार जो परिक्सारती हैं वो कम पोँचे हैं लेकिन जो भी परिक्सारती एकजाम देने के लिए अंदर जा रहा है उनको पूरी तरीके से चेक किया जा रहा तीन लेर की सुरक्सा है पीछे मैं क बिल्कुल केना कि सुरक्षा लेहाज से कड़े बंदुबस तमित यहां पर देखने को मिल रहा है दुबारा भी आपके पास लोटेंगे कानपूर का भी रुख कर लेते हैं श्याम लगातर हमारे साथ बने हुआ है श्याम जिस तरीके से हमने तमाम जगा से जानकारी ली तमा सुरक्षा लेहाज से कड़े बंदुबस देखने को मिल रहा है कानपूर के अगर बात करते हैं क्या ब्वस्ता कि कानपूर के अगर बात किया तो कानपूर में 69 परिच्छा केंद बनाए गये हैं और हर पाली में यहाँ पर 25,800 परिच्छा देनी है तमाम सेक्यूरिटी के परिश्णदा है कि जो श्क्स परिच्छा दरता है तब इस पर दीने जा रहा है वही भी सक्स वो है तब उसे परिच्छा इन्टरिंटिंट अमेंze मैं परिच्छा हूं इसमें कोई बहुत बड़ी धांदली की शिकायश सामने नहीं आई कानपूर में दो तीन मामने जरूर सामने आई जिसमें एक मुन्ना भाई पकड़ा गया वहीं एक शक्स जो अपने परिच्छा का प्रवेश पत्र है उसमें कुछ लिख करके लाया था और उससे नकल करने का प्रयास कर तो उसे पकड़ा गया तो आज ये चौथे दिन की परिच्छा है पहली पाली के जो परिच्छारती है वो परिच्छा के अंदर जा चुके हैं उनकी परिच्छा थोड़ी देर बादी शुरू हो जाएगी CCTV केमरों से उनकी निगरानी की जा रही है और आपको बता दें सब फिच्छी बार हुआ कि परिच्छा माफिया उन्होंने पर आट कराया तो इस बार सरकार ने सुरूच्छित किया कि किसी भी माध्यम से परिच्छच्छित में पाए तमाम सखानियम कानून बनाए गया जिसकी बज़़ से पेपर आट करने अंदर ना जाने पाए जिससे ब्लूटूट डिवाइस के माध्यम से नकल कर सके यहां तक कि तमाम इस्टूडेंट्स जिनके बाल बड़े होते हैं उनके बालों की भी चेकिंग की जाती है कि बालों में चिपा करके तो कोई चीज़ ले करके नहीं जा रहे हैं सुरक्ष लेहां से कड़े बंदोबसते हैं ठीक है हम आपके बाद सुरंत लोटते हैं श्याम और निखिल भी हमारे साथ जड़ चुके हैं लखनव से उनका भी रुख कर लेते हैं और निखिल जिस तरीके से चायकानपूर की बात करें नौईडा और गाजियाबाद तमाम ज चाहे वो परिक्षारती हो या कोई व्यक्ति हो किसी को कोई दिक्कत ना हो सब कुछ इतना सिस्टेमाटिक किया गया है कि परिक्षा में किसी तरह का व्यवधान ना हो इस वक्त मैं लखता हूँ कि शिया पीजी कॉलेज पर मौजूद हूँ और सेंटर के अंदर जो चात्र है वो परिक्षारती हैं वो अंदर जा चुके हैं साड़े नव बेज तक ये गेट एंटरी के लिए खुला था उसके बाद इसे गेट को बंद कर दिया गया उसके बाद आने वाले किसी विव्यक्त को अंदर जाने की अनुमती नहीं परिक्षा दस बेज से शुरू होगी और उसके साथ ही अगर हम बात करें परिक्षा केंदर की तो लगातार जो है परिक्षा केंदर में चाहे वो अंदर की बात हो चाहे बाहर की सीसी टीवी से निगरानी की जा रही कोई भी ऐसा व्यक्ति संदिक दिव्यक्ति जो परिक्षा केंदर है उससे सो मीटर के दाइरे में नहीं रह सकता ये भी सुरिशित किया गया तो चुकि जिस तरह से पिछली बार पेपर आउट हुआ था पेपर लीक हुआ था उसके बाद सरकार की काफी किरकरी हुई थी लिहाजा सरकार में इस पूरे मामले में को बेहत गंभीरता से लिया ये तैक किया कि इस बार जो परिक्षा होगी उसमें किसी भी तरह की कोई गरवड़ी ना होने पाए यही वज़ा है चाहे हो सरकारी मशिंडी की बात की जाए य पकड़े गए लेकिन जो सबसे में बिल्कुल निकिल बिरके न कई परिक्षा चात्रों के इसासर सरकार की विए तुरंद लोटते आमित लगातर बने हुए हैं अमेज जिस तरीके से हम आपके पीछे भी देख रहे हैं कि कई वरेश दिकारी की मौजूदगी भी है और जो पूरी तरीके से चाक चोबन जो इंजामात हैं वो नोड़ा के हर एक सेंटर पर किये गए तमाम वरिष्ट अधिकारी चाहे कमिशनर की बात की जाए जिलादीकारी की बात की जाए तमाम अधिकारी हर एक परिक्षा सेंटर पर जाकर इस बात को सुनिशित कर रहे हैं कि कि क पूरी तरीके से यहाँ पर चैनात किया गया ताकि तमाम जो परिक्सारती हैं उनको लेने कर आने वाली जो गाड़िया है वो रोड पर नाकड़ी हो जाम ना लगे और परिक्सा सेंटर तक तबाम जो पुलिस कर्मी है वहाँ इसलिए तेनात किया गया है कि परिक्सा सेंटर तक मोचने वाले जो भी अब ब्यारती है वो जाम में ना फचे यूपी रोडवेज के अगर बात की जाए तो परिक्सा वेवस्ता है फिलाल आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकरी हमारे साथ साज़ा करने के लिए ख़बर पर आप मज़र बनाया रखिएगा आगी भी लगतरम लोग आपसे अपडेट लेंगे तो फिलाल जिस तरी किस्ता आपने देखा और तस्वीर आपको दिखा रहे हैं सबसे बड़ी परिक्षा है और साथी साथ आपको बता रहे हैं कि सुरक्षक के लिहाज से कड़े बंदुबस्तिया पर देखने को मिल रहे हैं